हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
पहला सवाल है, भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना है? ऑप्शंस हैं विराट कोहली, कपिल देव, सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली। सही जवाब है इसका ऑप्शन सी सचिन तेंदुलकर। आपको बता दें कि भारत निर्वाचन आयोग ने भारत के महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को चुनावी प्रक्रिया के में अधिक से अधिक मतदाताओं की भागीदारी को प्रोत्साहित करने के लिए नेशनल आइकन के रूप में नामित किया है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार की उपस्थिति में सचिन तेंदुलकर के साथ तीन साल की अवधि के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। पिछले साल आयोग ने अभिनेता पंकज त्रिपाठी को नेशनल आइकन के रूप में मान्यता दी थी। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं justice Prakash Srivastava, justice Umesh Sinha, justice Ramesh Kumar Singh, justice Deepak Kumar Mishra. इसका सही जवाब है option A justice Prakash Srivastava. आपको बता दें कि कलकत्ता उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव, जिनको राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण यानी एनजीटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उन्होंने जस्टिस ए के गोयल का स्थान लिया है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का गठन पर्यावरण संरक्षण से संबंधित मामलों में त्वरित और प्रभावी न्याय के लिए किया गया है, जिसका गठन साल 2010 में किया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इसरो ने चंद्रयान तीन मिशन के साथ भेजे गए रोवर को क्या नाम दिया है? आपके ऑप्शंस हैं विक्रम, ज्ञान गंगा, जिज्ञासा, प्रज्ञान। सही जवाब है इसका ऑप्शन डी प्रज्ञान। चंद्रयान तीन मिशन को इसरो ने 14 जुलाई 2023 को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया था। इसरो ने चंद्रयान तीन मिशन के लैंडर को विक्रम और रोवर को प्रज्ञान नाम दिया, जो एक वैज्ञानिक पेलोड है। प्रज्ञान एक रोबोटिक व्हीकल है जिसका संस्कृत में अनुवाद ज्ञान होता है। चंद्रयान तीन मिशन 2019 के चंद्रयान टू मिशन का अनुवर्ती है। चंद्रयान दो का विक्रम लैंडर चंद्रमा की सतह पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इंडियन कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? आपके ऑप्शंस हैं इंडोनेशिया, फिलीपींस, फ्रांस, जर्मनी। सही जवाब है इसका ऑप्शन बी फिलीपींस। भारत और फिलीपींस के बीच द्विपक्षीय सहयोग को मजबूत करने के उद्देश्य से भारतीय तटरक्षक बल यानी इंडियन कोस्ट गार्ड ने फिलीपींस के फिलीपीन तटरक्षक बल के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। ये दोनों देशों के बीच समुद्री मुद्दों पर पहली द्विपक्षीय बैठक थी। भारतीय तटरक्षक बल भारत की एक समुद्री कानून प्रवर्तन और खोज बचाव एजेंसी है, जिसका गठन साल 1977 में किया गया था। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? आपके ऑप्शंस हैं प्रयुत चान ओचा, श्रेथा थाविसिन, यिंगलक शिनावात्रा, इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी श्रेथा थाविसिन। आपको बता दें कि थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में श्रेथा थाविसिन को चुना गया है। थाविसिन की उम्मीदवारी पर पांच घंटे की बहस के बाद मतदान हुआ था, जिसमें उन्होंने जीत दर्ज की। वो देश की सबसे बड़ी रियल एस्टेट कंपनियों में से एक के प्रमुख है। आपको बता दें कि थाईलैंड इंडो चाइनीज प्रायद्वीप के में स्थित एक दक्षिण पूर्व एशियाई देश है, जिसकी राजधानी बैंकॉक है। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? आपके ऑप्शंस हैं जागृति महिला लीग, अस्मिता महिला लीग, किरण महिला लीग, बेटी महिला लीग। सही जवाब है इसका ऑप्शन बी अस्मिता महिला लीग। आपको बता दें कि केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने खेलो इंडिया महिला लीग का नाम ऑफिशियल तौर पर अस्मिता महिला लीग कर दिया है। आपको बता दें कि अस्मिता पोर्टल एक व्यापक संसाधन के रूप में कार्य करता है जो आगामी लीगों की जानकारी देता है। अब बात करते हैं पिछले वीडियो के सवाल की। सवाल था बीसवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं मलेशिया, भारत, इंडोनेशिया, थाईलैंड। सही जवाब है इसका ऑप्शन सी इंडोनेशिया। आपको ये भी बता दें कि भारत ने इंडोनेशिया के सेमारंग में बीसवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक में भाग लिया। राजेश अग्रवाल अतिरिक्त सचिव वाणिज्य विभाग वाणिज्य मंत्रालय ने भारत का प्रतिनिधित्व किया। इस वर्ष की बैठक का मुख्य एजेंडा आसियान भारत माल व्यापार समझौते की समय पर समीक्षा करना था, जिस पर साल 2009 में हस्ताक्षर किए गए थे। अब बात करते हैं आज के सवाल की। सवाल है बीपीसीएल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शंस हैं राहुल द्रविड़, शाहरुख खान, कपिल देव, अक्षय कुमार। सही जवाब कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए। अगली वीडियो में आपको सही जवाब इसका बताएंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ इस तरह की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ एक बेल आइकन बना होगा, उसको क्लिक कर लीजिएगा ताकि अगली बार अगर हम वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ज़रूर आएगा।